तो क्या हाल है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, बेहतर होंगे। इस वीडियो के अंदर दोस्तों हम लोग बात करेंगे भारतीय डाक विभाग के अंदर जो है वो वैकेंसी आई हुई है और उसके अंदर आप लोग अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि अभी अगर देखा जाए तो क्योंकि आचार संहिता लग चुकी है और जो वैकेंसीज़ हैं वो राजस्थान के अंदर और भी जो है वो बाकी राज्यों के अंदर भी अगर बात करें तो अभी कोई उम्मीद नहीं है जब तक आचार संहिता नहीं हटती है तो नई वैकेंसी आने की। और ये वैकेंसी जो है वो पहले ही आ चुकी है, तो इसके अंदर आप में से कोई भाई अगर अप्लाई करना चाहे तो कर सकता है। चार हज़ार पाँच सौ पदों के ऊपर ये वैकेंसी आई है। वेतन आपको जो है वो अठारह हज़ार नौ सौ रुपये प्रति माह मिलेगा। तो इसके बारे में फटाफट आपको जो डिटेल है वो बता देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों जो पद का नाम है वो है ग्रामीण डाक सेवक की वैकेंसी है। ये पद संख्या की बात करें तो चार हज़ार पाँच सौ है। वेतन की दोस्तों बात करें तो अठारह हज़ार नौ सौ रुपये आपको जो है वो प्रति माह वेतन मिलेगा। और शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो यहाँ पे दसवीं पास जो है वो शैक्षणिक योग्यता मांगी गई है। इसके बाद में दोस्तों अगर बात करें आयु सीमा की तो आयु सीमा यहाँ पे अठारह वर्ष से लेकर के और चालीस वर्ष जो है वो रखी गई है। यानी अगर आपकी एज अठारह साल से अधिक है और चालीस साल से कम है तो आप इसके अंदर जो है वो अप्लाई कर सकते हो। महत्वपूर्ण डेट्स की बात करें तो यहाँ पे जो फॉर्म अप्लाई शुरू होंगे वो आपके पंद्रह मार्च दो हज़ार उन्नीस से हो जाएंगे और इसके बाद में जो लास्ट डेट रहेगी अपनी फॉर्म की वो रहेगी पंद्रह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस। ठीक है, यानी एक महीने का आपको इसके अंदर जो है वो फॉर्म फिलअप करने के लिए टाइम मिलेगा। और इसके बाद में दोस्तों अगर बात करें कार्य क्षेत्र की तो वो आपका जो है उड़ीसा रहने वाला है। और आवेदन कैसे करें तो इसके लिए आपको ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, साइबर कैफे कैफ़े के पास जाइए और उससे कहिए कि इसके ऊपर जो है वो फॉर्म अप्लाई कर दीजिए और इसके बाद में आपका जो फॉर्म है वो अप्लाई हो जाएगा। बाकी आपको कोई भी डाउट हो तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन के अंदर लिखिए। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए। फ़िलहाल इस वीडियो के अंदर इतना ही। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।